पिछले कई दिनों से एक नाम की सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है और वो है महंत बालकनाथ इन्हे राजस्थान का दूसरा योगी आदितनाथ भी खहते हैं मद्यप्रदीस राजस्थान 36 कड़ में बंपर जीत के बाद मुखमंतरी की सीट का असली सिकंदर कौन होगा इस बात पर बीजेपी के अंदर मंथन चल रहा है लेकिन जिस नाम की सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है वो है महंत बालकनाथ जो मुखमंतरी वाली लिस्ट में नमबर एक पर है लेकिन कम राजनीती कंदो के बाद भी उन्हें मुखमंतरी की लिस्ट में सामिल क्यों किया गया है इस बीडियो में यही समझने की कुशिस करेंगे और ये भी समझने का प्रयास करेंगे कि क्या सच में बालकनाथ को राजस्थान का मुखमंतरी बनाया जा राजस्थान में बीजेपी की जीत का सबसे बड़ा सूत धार बालकनाथ को भी माना जा रहा है। मात च veg की उम्मेर में ही शन्यास ले लिया और अब राजस्थान में हिंदुत का सबसे बड़ा प्राण्ड है। पहले अलवर से सांसद रहे और अब 13 विधान सबासीट से विधायक हैं OBC होने की वज़े से ही बालकनाथ CM पत की रेस में राज कुमारी दिया से भी आगे हैं ऐसा इसलिए क्योंकि हालिया टेंड में यही है कि हर पार्टी OBC नेताओं को ही प्रजेक्ट कर रही है बालकनाथ का यादो होना उत्तरपदेश बिहार के साथ हरियाना में लोग सवाचनाव में BJP के लिए कारगर साबित हो सकता है UP और बिहार में यादो ओट बैंक बहुत जादा है जिसे BJP अपनी तरप करने की कोशिस कर रही है यही वज़े है कि राजस्थान जीतने के सिर्फ 18 घंटे के अंदर ही दिल्ली में एक हाई लेबल मीटिंग हुई जिसमें अमी सा से लेकर पीम मोदी भी मौधी भी मौदी भी मौदी रहे लेकिन इस बार मामला कुछ और है क्योंकि मोदी साह राजस्थान में एक नया मुख्यमंत्री बनाना चाते हैं जब राजस्थान में वसुंधर राजे डीनर पार्टी में बेस थी उसी समय बाबा बालकनात को सीधे दिल्ली बुलाये गया ठीक उसी तरह से जैसे 2017 में अचानक से योगी आदितनात को दिल्ली बुलाये गया और फिर यूपी का मुख्यमंत्री बना दिया गया दावा तो ये भी किया जा रहा है कि मोदी शाह भी बालकनात को ही राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाना चाते हैं लेकिन क्यों इसे भी समझें राजस्थान विधान सभा चुनाओं में कनहया लाल मडर केस को बीजेपी ने मुद्दा बनाया और राजस्थान में बालकनात ने इसे च्रम कर उठाया और इसका भाइदा बीजेपी को मिला भी हिंदुत के मुद्दे पर भी बाबा बालकनात को आगे करने पर बीजेपी को आगामी लोगसभा चुनाओं में इसका बहुत बड़ा फायदा मिल सकता है चुनाओं से पहले भी बालकनात ने अपराधियों को 3 दिसंबर तक राजस्थान छोड़ देने की चेताओं ने दी थी चुनाओं के नतीजे भी बीजेपी के पच्छ में आए हैं ऐसे में अब अगर बाबा बालकनात मुख्मंत्री बनते हैं तो यूपी की तरहे राजस्थान में भी ताबर तोड़ बुल्डोजट चलेगा क्योंकि यूपी और राजस्थान दोनों जगों पर योगी की सरकार होगी एक जगय आदित नात योगी तो दूसरी जगय बालकनात योगी की सरकार होगी इससे बीजेपी देश के अंदर हिंदुत वाली छिप को दिखाएगी, लोगों के अंदर भारत को हिंदु देश बनाने का भी संदेश चाहेगा और इसका फायदा दोज़ाट चुणाओ में बीजेपी को पखुबी मिलेगा अभी तक राजस्थान में बसंदरा राजे ही बीजेपी की सबसे बड़ी नेता थी, लेकिन इस बार मोदी के चेरे पर चुनाओ लड़ा गया बीजेपी बसंदरा राजे को अब साइड लाइन करना चाहती है, लेकिन महरानी के पास अभी भी बहुत बड़ा जनाधार है बीजेपी हाई कमान अभी भी बसंदरा को मनाने में लगा हुआ है, क्योंकि अगर बसंदरा राजे ने बगावत कर दी, तो दोजराट चौबिस के चुनाओ में बीजेपी के लिए बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो सकती है वो इसे आपके हिसाब से राजस्थान का मुखमंत्री किसे बनना चाहिए? बालाकनात को बनना चाहिए बसंदरा राजे को या फिर दिया कुमारी को? आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लेकर बता सकते हैं